Hey what's up guys, welcome back to another video. तो गाइस आज हम दोबारा से खेलने वाले हैं gta 5। तो जैसे कि आपने पिछले एपिसोड में देखा था, माइकल लेस्टर जो फ्रैंकलिन ज्वेलरी शॉप में रॉबरी करने गए थे, इन्होंने यार वहाँ से बहुत सारे पैसे और बहुत सारी ज्वेलरी की जो रॉबरी की थी, और उसके बाद जो इन तीनों के पास बहुत सारे जो पैसे आ चुके हैं। और आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है, क्योंकि आज जो हम टेक्नो गेमर की जो Lamborghini Sian है उसको यार टेक्नो गेमर के घर से चुराने वाले हैं। आपको पता होगा जो टेक्नो गेमर ने जो उसका बंगला यार कितना ज़्यादा बड़ा है और वहाँ पर बहुत सारे अमीर अमीर लोग रहते हैं। अभी देखो हमारे पास कितने सारे पैसे भी आ चुके हैं। सो गाइस चलिए अभी चलते हैं सीधा बाहर। मेरे को सबसे पहले ना तो अपने लिए थोड़ा सा अच्छा सा सूट खरीदना पड़ेगा, मतलब पैंट कोट खरीदना पड़ेगा, क्योंकि यार जहाँ पे जो टेक्नो गेमर रहता है ना वो एरिया, वहाँ पे बहुत सारे अमीर अमीर लोग रहते हैं। तो मेरे को यार मैं ऐसे ही जाऊँगा तो मेरे को सब शक भी हो सकता है मेरे ऊपर। तो मैं इसलिए क्या करूँगा, अपने लिए एक अच्छी सी दुकान पर जाएंगे पहले। देखो हमारे पास गाड़ियाँ तो हैं पर यार इतनी अच्छी गाड़ी नहीं है, दो ही गाड़ी हैं, वो ब्लैक वाली तो मतलब बिल्कुल काम चलाऊ सी यार, इसकी स्पीड भी इतनी मस्त नहीं है। पर जो Lamborghini Sian है यार ना यार क्या ही बोले उसके बारे में, तो बस कितनी ज़्यादा अमेजिंग कार है यार। तो चलिए गाइस अभी हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम चलते हैं एक अच्छी सी दुकान पे और वहाँ से मैं अपने लिए एक अच्छा सा जो कोट पैंट या सूट कह सकते हैं आप वो खरीदने वाला हूँ। और जो दुकान है ना ज़्यादा दूर नहीं है, बिल्कुल यहीं पे है। तो वहाँ पे जाके देखते हैं हम कैसा मतलब कि सूट खरीदेंगे। उसके बाद भाई मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, मेरे को यार वो गाड़ी चाहिए, बस वहाँ पे कोई पंगा ना हो जाए यार, पुलिस पालिस आ गई ना, पुलिस पीछे पड़ गई तो भाई गाड़ी भी जा सकती है आज से और हम जेल में भी जा सकते हैं। तो गाइस मैं सोच रहा हूँ कि ना अपने साथ फ्रैंकलिन को ले जाऊँ या जिम्मी को ले जाऊँ, क्योंकि मेरे को अकेले में यार वहाँ पे थोड़ा बहुत रिस्क हो सकता है। पर फिर भी, भी हम देखेंगे यार अकेले जाएंगे या फ्रैंकलिन या जिमी को लेके जाएंगे। फिलहाल हम जो दुकान पे पहुंच चुके हैं और यहाँ से जो हम एक अच्छा सा अपने लिए सूट खरीदने वाले हैं। देखो भाई ये जो सामने दुकान है और ये यहाँ पे खड़ी हो गए ऐसे क्या देख रहे हैं भाई अंदर की तरफ, पता नहीं यार क्या सीन चल रहा है, क्या देखे जा रहे हैं अंदर की तरफ। चलो गाइस उस सबको छोड़ो, चलिए अब चलते हैं सीधा अंदर की तरफ। और यहाँ पर मेरे को कोई अच्छा सूट देखना है यार, मतलब जिसमें हमारी लुक थोड़ी सी अच्छी आए। देखो सूट यहाँ पर भी टंगे हुए हैं, इनमें से मेरे को कोई अच्छा सा लग रहा है, वहाँ पर जाके देखते हैं। वहाँ पर जो थोड़े बहुत तीन चार सूट वहाँ पे दिख रहे हैं मेरे को, देखते हैं यार वो कैसे होने वाले हैं। एक सेकंड गाइस यार, ओके तीनों ही मतलब डार्क से हैं यार थोड़े से। मेरे को एक बार उस साइड दोबारा जाके वहाँ पे उनको मतलब पहन पहन के देखते हैं यार कैसी लुक आने वाली है। देखो यहाँ पे भी पड़े हैं, नहीं यार मेरे को सूट ही चाहिए, इनमें से देखते हैं कोई सा एक अच्छा सा सूट इनमें से देख लेते हैं। भाई साहब देखो यार ये तो माइकल के पास ऑलरेडी है, ऐसे वाला भी है ये भाई साहब ये थोड़ा सा ठीक सा लग रहा है। नहीं एक तो ये ब्लैक अच्छा लग रहा है भाई मेरे को, और एक जो वाइट नहीं ये कौन सा था, ये वाला, हाँ इसको खरीद लेते हैं। और एक मेरे को जो डार्क लास्ट में था ना ब्लैक वाला, हाँ भाई ये मस्त लग रहा है यार, इसको भी खरीद लेते हैं। ओके इसको भी हम पहन के चलने वाले हैं गाइस सीधा टेक्नो गेमर के घर पे। तो चलिए अभी हम क्या करते हैं, सीधा अपनी गाड़ी को लेके अपने घर पे चलते हैं और वहाँ पे जाके मैं फ्रैंकलिन को फ़ोन करके देखूंगा यार, देखूंगा फ्री है या नहीं है, क्योंकि यार फ्रैंकलिन जो बहुत ज़्यादा बिजी रहता है, पता नहीं क्या काम करता रहता है सारा दिन, मेरे को तो पता नहीं यार, बताता भी नहीं है क्या करता है। चलो सब उस सबको छोड़ो, अगर फ्रैंकलिन नहीं आया तो हम जिमी को पूछेंगे यार जिमी चलेगा या नहीं चलेगा, वो वैसे भी बहुत ज़्यादा डरपोक है।
जिमी जो माइकल का बेटा यार वो बहुत ज़्यादा डरपोक है। चलिए गाइस हमारा ऑलमोस्ट हमारा जो घर आ चुका है। मैं अपनी गाड़ी को सबसे पहले अपने घर के बाहर लगा के और फिर जो फ्रैंकलिन के पास मैं जो फ़ोन करने वाला हूँ और देखता हूँ भाई फ्रैंकलिन क्या बोलने वाला है, आने वाला है नहीं, फ़ोन भी उठाएगा या नहीं उसका ये भी नहीं पता, फ़ोन उठाएगा भी या नहीं। ओके ये रहा कॉन्टैक्ट का सेक्शन। ओके मेरे को फ्रैंकलिन पे कॉल करना पड़ेगा सबसे पहले। ये फ्रैंकलिन पे किया कॉल। अब भाई ये फ़ोन उठा ले, बस ये फ़ोन उठाता नहीं है। मैं इसको ज़्यादा टाइम कई बार फ़ोन करता हूँ ना कोई काम होता है तो फ़ोन उठाता ही नहीं, पता नहीं कहाँ पे बिजी रहता है क्या रहता है। ओके भाई उठा ले यार, अब तो फ्रैंकलिन कितना टाइम हो गया यार, मेरे को काटना ही पड़ेगा। फ़ोन उठा ही नहीं रहा यार, पता नहीं क्या सीन चली जा रहा है इसका। अरे उठा ले भाई यार फ्रैंकलिन प्लीज़ उठा ले, नहीं उठा रहा। अभी मैं क्या करता हूँ यार, जिम्मी को एक बार फ़ोन करके देखते हैं जिम्मी उठाएगा या नहीं उठाएगा। ये रहा जिम्मी, इसको फ़ोन करते हैं। ओके जिमी पता नहीं अपने दोस्तों के साथ यार घूमता रहता है हर टाइम, कहाँ पे जा रहता है उसका कोई पता नहीं होता। अभी उठा ले यार जिम्मी। तो गाइज़ यार देखो जिम्मी भी फ़ोन नहीं उठा रहा, मेरे को क्या करना पड़ेगा, फ़ोन को डालते हैं जेब में। अपनी गाड़ी को मैं क्या करता हूँ भाई अंदर खड़ी कर देता हूँ। मैं अपनी गाड़ी लेके वहाँ पे नहीं जाऊँगा क्योंकि भाई वहाँ पर रिस्क हो सकता है, पुलिस को हमारी गाड़ी के नंबर से हमारा एड्रेस मिल सकता है। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले अपनी गाड़ी को जो यहाँ पर खड़ी कर देंगे और फिर हम क्या करने वाले बाहर जाके एक अपने लिए कैब मंगवाने वाले हैं। कैब से यार हम वहाँ पर जाएंगे तो किसी को शक भी नहीं होगा। कैब को भी थोड़ी सी दूर मतलब कि लेके जाएंगे और उसके घर के पास नहीं उतरेंगे, घर से थोड़ी सी दूर उतरेंगे ताकि कैब वाले को भी कुछ शक ना हो हम क्या करने वाले हैं। ओके हमने जो कैब कंपनी में कॉल कर दिया है, अभी जो हमारी कैब कुछ ही टाइम में आती होगी और अब फिर हम बैठ के उसमें जाने वाले हैं।
Can you get a cab here as soon as possible? Of course. Driver should be with you soon. Appreciate it.
ओके भाई वो कह रहे हैं कि कुछ टाइम बाद आपकी जो कैब आ जाएगी, देखते हैं भाई वो रही, वो आ गई भाई कैब। कितनी ज़्यादा फास्ट सर्विस है ना इनकी, बस क्या ही बोले। ओके भाई जल्दी जल्दी आ जाओ भाई, टाइम नहीं है इतना, मेरे को Lamborghini Sian देखनी है भाई कैसी चलती है चलाने में। ओके भाई चलिए इसमें बैठ जाते हैं और देखते हैं भाई कितना टाइम लगाएगा ये ले जाने में। टैक्सी वाले ना बिल्कुल रूल फॉलो करते हैं और बहुत जो आराम आराम से चलते रहते हैं, पर कोई नहीं, हमें इनके पीछे बैठ चुके हैं।
Where you headed, homie? WC, a golfing society.
अभी जो हमें ये बिल्कुल लेके जाएगा मैं बिल्कुल स्किप कर देता हूँ, अभी मेरे को कोई मतलब कि पंगा लेना ही नहीं यार, मतलब इतनी आराम से चलाते रहते हैं यार, ये क्या ही बोले।
All right, let's hit the road. It's the spot, right?
ओके गाइस अभी हम जो टेक्नो गेमर के घर से थोड़ी सी दूर उतर चुके हैं। देखो यहाँ पे बिल्कुल बड़े बड़े बंगले हैं, देखो हम रोड के बिल्कुल बीच में उतरा हूँ। अभी जो मैं साइड में जो फुटपाथ है ना साइड में, उस पर से चलने वाले हैं और फिर जल्दी से भाग के चलते हैं गाइस यार। वहाँ पर मेरे को यार गाड़ी जल्दी से देखनी पड़ेगी और मेरे को कोई अच्छा सा रास्ता भी ढूंढना पड़ेगा जहाँ पे कोई कैमरा भी ना लगाओ भाई। अगर कैमरे में हमारी फ़ोटो आ गई तो शक हो चुक हो सकता है भाई। तो अभी हम क्या करने वाले हैं, देखो यार ये जो घर आ चुका है टेक्नो गेमर का और ये जो उनका मेन गेट है, पर मैं पीछे से कहीं ना एंट्री लेने की ट्राई करूँगा जहाँ पे कैमरा ना हो और बिल्कुल कोई भी देख ना पाए हमें, ऐसी जगह हमें ढूंढनी पड़ेगी। देखो भाई यहाँ पे साइड में से कहाँ से एक गेट ये भी है, दो गेट हैं बेसिकली, एक गेट ये है एक वो। मैं यहाँ से भी नहीं जाऊँगा, यहाँ से देखते हैं एक बार ट्राई करके। इसके ऊपर चढ़ के फिर यहाँ से हम जंप कर सकते हैं नहीं, क्योंकि वहाँ पे गेट के सामने कैमरा लगा हुआ था। तो मैं अभी क्या करता हूँ यार, एक बार इसके ऊपर यहाँ पे चढ़ने की ट्राई करते हैं, चढ़ पाएगा या नहीं पड़े। ओके माइकल यहाँ पे तो चढ़ गया है, अब इसके ऊपर भी चढ़ेगा या नहीं चढ़ेगा यार, चढ़ जा भाई माइकल। नहीं यार अबे यहाँ पे नहीं चढ़ रहा गाइस, यहाँ पे तो ये चल ही नहीं रहा। मैं क्या करता हूँ, यहाँ से देखो पड़ोसियों का घर है ना, जो इसका टेक्नो के जो पड़ोसी का घर है, ये बंगला है, घर नहीं कह सकते यार इसको, बंगला ही कहना पड़ेगा इसको। यहाँ से देखो इस घर में से हम ट्राई करेंगे एंट्री लेने की, पर इनको भी शक ना होना चाहिए भाई हम कौन है। अगर हम यहाँ नॉर्मल भी मतलब आदमी की तरह चलेंगे ना तो, तो ठीक है, अगर इनको हमारे ऊपर जरा सा भी शक हुआ ना भाई, ये तभी जो पुलिस को बुला लेंगे। हमें इस चीज़ का जो बहुत ध्यान रखना है, सामने जो खड़े भी है इस घर के मालिक, पर उनको उनका ध्यान कहीं और है। अभी हम यहाँ चुपचाप यहाँ से ऊपर चढ़ के देखते हैं, यहाँ से तो एंट्री होनी चाहिए भाई मेरे हिसाब से। ओके अब इसके ऊपर भी चढ़ गया ना तो भाई बहुत ही मज़ा आ जाएगा। चढ़ जा माइकल चढ़। ओ भाई फाइनली जो हम टेक्नो मेरे के घर में ऑलमोस्ट एंट्री ले ही चुके हैं। अब यहाँ से मेरे को बिल्कुल ध्यान से जाना पड़ेगा, यहाँ पे कोई सिक्योरिटी गार्ड ना हो, अगर दिखा भी तो भाई चुपचाप उसको ना वहीं पे टपका देंगे सीधा भाई। बंदूक बंदूक तो सब कुछ अपने पास भाई। यार घर इतना बड़ा यार, चलते चलते यहाँ पे थक जाते हैं। मैं बिल्कुल आराम आराम से चलता हूँ, देखता फिरता। अगर कैमरे में भी आए तो हम कह देंगे भाई गलती से आ गए थे इस साइड। तो अभी मेरे को यहाँ पे देखते हैं कौन है यहाँ पे। ओ भाई साहब सामने एक बंदा खड़ा है। अभी क्या करता हूँ, इसको यहीं से टपका देते हैं। मेरे को लगता है ये अकेला और यहाँ पे कोई भी नहीं है। ओके इसको यहीं से ये लगा हेड शॉट। ओ भाई साहब बाहर लोगों का ना लगता आवाज़ सुन गया गोली की। चलो अब मैं क्या करता हूँ भाई, फटाफट से यहाँ से भाग लेता हूँ। और जितने भी कैमरे हैं ना, पहले जो ऊपर कैमरा लगा हुआ है इसको ना गोली से मार दे के इसको ख़राब कर देते हैं कैमरे को। दो तीन गोलियाँ मार देते हैं इसके ऊपर, एक दो तीन चार, भाई इसके दो तीन चार मत गोलियाँ मार दिया। मेरे को फटाफट अपनी Lamborghini Sian लेनी पड़ेगी। ओ भाई साहब इसी गाड़ी की तो इंतज़ार था यार मेरे को, इतनी मस्त गाड़ी है भाई। अरे भाई किसी ने पुलिस को फ़ोन कर दिया। ओ भाई यार क्या सीन हो गया भाई, मेरे को जल्दी से जल्दी यहाँ से निकलना पड़े। भाई क्या ही पिकअप है इस गाड़ी का, क्या ही पिकअप। भाई हमारे पीछे जो पुलिस पड़ चुकी है, मेरे को यार बहुत ध्यान से निकलना पड़ेगा यहाँ से। अरे यार भाई गाड़ी को स्क्रैच ना आ जाए, इतनी मस्त गाड़ी है यार, इसकी स्पीड तो देखो भाई, इतनी जल्दी कितनी सौ से ऊपर टप गई। अरे यार भाई क्या ही गाड़ी भाई, इस गाड़ी को रेसिंग में लेके जाए ना कहीं पे भाई पक्का फंस जाएगी ये गाड़ी पक्का। अभी तो मेरे को ना पुलिस से बचना पड़ेगा भाई। इंटीरियर भी देखो कितना मस्त है भाई, इंटीरियर दिखाएंगे बाद में यार, इंटीरियर के चक्कर में पुलिस हमको पकड़ ना ले और गाड़ी भी जाएगी हाथ से। अभी मेरे को फटाफट यहाँ से गाड़ी को पेल के ले जाना पड़ेगा। हम घूम तो रहे हैं वैसे अपने घर के आसपास ही, अरे अबे कौन मेंटल है भाई पीछे पुल, अरे यार गाड़ी पीछे से ठोक दी। चलो उसको तो छोड़ो, बाद में रिपेयर भी हो जाएगी, पर हमको ज़्यादा स्क्रैच नहीं लाने इस गाड़ी के ऊपर। अबे अबे तेरी, अरे भाई साहब गाड़ी ठोक दी यार, माइकल को भी चोट लग गई यार। माइकल को तो चलो चोट को कोई दिक्कत नहीं है, बट यार ये क्या किया, ओ my God यार पूरी गाड़ी का यार इन्होंने बिल्कुल नाश मार दिया यार। पुलिस यार छोड़ दे यार भाई, इसने इतना तंग करके रख दिया ना पुलिस वालों ने, बस सच्ची क्या ही बोले यार, पीछे छोड़ने के नाम ही नहीं ले रही हैं भाई। कितने टाइम तक भटकाओगे मेरे को, मैं इतनी देर होगी इधर उधर भटके जा रहा हूँ भटके जा रहा हूँ यार, पीछे छोड़ने का ये नाम ही नहीं ले रही है पुलिस भाई। बहुत टाइम हो गया, फाइनली जो पुलिस ने मेरे को पीछे छोड़ दिया है। अभी हम क्या करेंगे, अपने घर पे आ चुके हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपनी गाड़ी को यार अंदर खड़ी करेंगे और फिर जो है कुछ टाइम बाद हम एक अच्छी शॉप ढूंढ के फिर वहाँ पे यार इसको रिपेयर करने वाले लेके जाएंगे। यार इसको रिपेयर करवाने में बहुत सारे पैसे लगने वाले हैं।
और गाड़ी की लुक तो देखा यार बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही यार, बिल्कुल। एक साइड ही तो खिड़की तो पता ही नहीं कहाँ पे गिरी हुई है, टूटी हुई इसकी। और देखो यार इतनी मस्त गाड़ी का बिल्कुल नाश मार दिया। चलो गाइस यार उसको अब, अब तो हो गया जो हो गया, अभी क्या कर सकते हैं। अब इनको जो सारी गन को अंदर रख लेते हैं और अभी चलते हैं सीधा घर के अंदर, कपड़े चेंज करते हैं, थोड़ी देर रेस्ट करेंगे, फिर जो हम क्या करेंगे अपनी गाड़ी को जो रिपेयर करवाने जाने वाले, क्योंकि यार रिपेयर करवाना बहुत ज़रूरी है हमारी गाड़ी को। अभी हम आ चुके हैं अपने बेडरूम में, यहाँ पर जाके हम सीधा वहाँ पर ड्रेसिंग एरिया में जाते हैं और वहाँ से हम अपने लिए थोड़ी से अच्छे से कपड़े पहनते हैं और फिर चलते हैं गाड़ी को रिपेयर करवाने। देखो यार कितना खून लगा हुआ माइकल के, भाई चोट भी लगी हुई है माइकल को। यहाँ से पोलो की टी शर्ट्स पहन लेते हैं, एक सेकंड कौन सी, हाँ ये वाली थोड़ी सी अच्छी लग रही है। तो हम क्या करते हैं यार इसको पहन के चलते हैं भाई सीधा गाड़ी को रिपेयर करवाने। ओके गाइस देखो हमारे जो कपड़े कुपड़े हमने चेंज कर लिए हैं। अभी हम चलने वाले अपना जो आखिरी काम बचा हुआ वो गाड़ी को रिपेयर करवाना। और मेरे को कोई अच्छी सी शॉप भी ढूंढनी पड़ेगी, गैराज ढूंढना पड़ेगा जहाँ पे यार मतलब कि इसको गाड़ी को रिपेयर कर दें यार, और किसी को शक भी ना हो कि गाड़ी ये चोरी किया यार। ओके गाइस हमारी गाड़ी यार मेरे को यार बहुत दुख हो रहा है, इतनी मस्त गाड़ी का नाश मर गया, बिल्कुल नाश मर गया यार। चलो कोई नहीं यार, देखो बिना खिड़की के बैठ रहा है यार, अजीब सा लग रहा है माइकल। अभी मेरे को यहाँ से कोई अच्छा सा गैराज ढूंढना पड़ेगा। ये रहा भाई गैराज, ज़्यादा दूर नहीं है घर से, मतलब एक दो मिनट भी नहीं लगने वाली पहुँचने में। तो इसको यहाँ से पेल के ले जाते हैं अपनी Lamborghini को। भाई इसकी पिकअप स्पीड आपने देखी होगी यार, कितनी ही ज़्यादा पिकअप स्पीड है इसकी। ओके यहाँ से हमें जाना लेफ्ट, और देखो यार कितनी जल्दी ये सौ से ऊपर चली जाती है। भाई इसी बात का मेरे को डर है, मेरे इसी बात में ना मेरे से कंट्रोल नहीं होती, क्योंकि ये एकदम सौ से ऊपर जाती है इसकी स्पीड, और एकदम से हड़बड़ी में मेरे से टेढ़ी मेढ़ी ठुक जाती है कहीं। तब भी, भी उसकी उसकी भी गलती थी और मेरी भी गलती थी यार, मैंने उस टाइम ब्रेक नहीं मारे, अगर ब्रेक मार देता ना तो यार मेरी गाड़ी ये टूटती ना आज। पर कोई नहीं, चलो अभी हम तो हो गए। अरे देखो देखो भाई ये इसी बात का तो मेरे को डर लगता है यार, फिर ठुक गई मेरी गाड़ी यार। अभी तो रिपेयर बिल्कुल रिपेयर करवानी पड़ेगी यार, बिल्कुल नाश मर गया यार गाड़ी का। ओके अभी क्या करने हैं, गैराज कहाँ पे है, यहाँ से हमें लेना है लेफ्ट। ओके गाइस देखो हम ऑलमोस्ट पहुँच चुके हैं गैराज पे, यहाँ से हमें लेफ्ट लेना है और अब यहाँ से हमें नेक्स्ट टर्न पे राइट लेना है। तो अब ये आ चुका है हमारा जो लॉस सैंटोस का रिपेयर गैराज या क्या नाम है इसका पता नहीं यार, मेरे को बैनी से रिपेयर करवानी थी, पर चलो कोई नहीं अब इससे करवा लेते हैं, बाद में जो कभी कुछ होगा तब बैनी से करवाएंगे। फिलहाल तो हम इसको गाड़ी को अंदर लेके जाते हैं और देखते हैं भाई कितने पैसे लेगा, क्योंकि यार ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली गाड़ी है और ये इसका पैसे भी बहुत ज़्यादा लगने वाले इसमें रिपेयर कराने का मेरे को पता है, पर पैसों की हमारे पास कमी नहीं है, बहुत सारे पैसे अपने पास। देखो गाइस फाइनली जो हमारी गाड़ी जो रिपेयर होके आ चुकी है। अभी यार मैं पैसे नहीं बताऊंगा कितने लगे हैं, बहुत ज़्यादा पैसे लगे, बस पूछो ही मत guys. So guys I hope सबको जो ये वाली वीडियो पसंद आई होगी यार, पसंद आई तो प्लीज़ जो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, सपोर्ट करो, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके जरूर बता देना यार कैसी लगी। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय गाइस।